नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 19 दिसंबर 2022 के डेली News Analysis और Editorial Analysis में आपका स्वागत है। आज की सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपको पता है, मेसी की ये जो अर्जेंटीना टीम है, मेसी की क्यों बोले अर्जेंटीना टीम ने यहाँ पे फुटबॉल फीफा वर्ल्ड कप 2022 जीत लिया है जो कतर में हो रहा था। ये सब न्यूज़ तो खैर आपको पता ही होगी, बहुत ही कॉमन है। मेजर हेडलाइंस देख लेते हैं। छह माइनॉरिटीज ग्रुप फ्रॉम तीन नेशंस के लिए सिटीजनशिप पाथ को ईज ऑफ कर दिया गया। ये क्या है, इसको देखेंगे। एयर ट्रैफिक कंट्रोल और जो लोग फ्लाइट वगैरह उड़ाते हैं, जो फ्लाइट अटेंडेंट्स हैं, पायलट्स हैं, इनका रैंडम बेसिस पे डोप टेस्ट हो सकता है। एविएशन सिक्योरिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और at the same point of time ये जो एविएशन पर्सनल्स हैं ये इसको अपोज कर रहे हैं। क्यों अपोज कर रहे हैं, इसकी बात करेंगे। आईएनएस मोर्मुगोवा, ये जो वॉरशिप है जिसको 2016 में लॉन्च किया गया था, इसको फाइनली इंडियन नेवी में कमीशन कर दिया गया। इंडियन नेवी में कमीशन मतलब इंडियन नेवी में प्रॉपर ग्राउंड ऑपरेशंस के लिए इसको इस्तेमाल किया जाएगा। ये चीज़ क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। फिर डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन, जो डायरेक्ट इनकम टैक्स होता है ना, जो कॉर्पोरेशन टैक्स है, हम लोग जो पर्सनल इनकम टैक्स देते हैं, इसका रेवेन्यू एज ऑफ दिसंबर कितना बढ़ा है ग्रॉस बेसिस पे, नेट बेसिस पे, इसकी बात करेंगे। एक नया बायोडाइवर्सिटी फंड बनाना चाहिए ऐसा इंडिया बोल रहा है इंटरनेशनल नेगोशिएशंस में, इसकी बात करेंगे। डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन जो स्कीम शुरू हुई थी सात साल पहले, उसको उड़ीसा की क्योंझार डिस्ट्रिक्ट में किस प्रकार से इंप्लीमेंट किया गया, चूंकि मैं बता दूं डीएमएफ का सबसे ज्यादा फंड क्योंझार डिस्ट्रिक्ट में आया है, आठ हजार करोड़ से भी ज्यादा, इसके बारे में बात करेंगे। एडिटोरियल्स की अगर आप बात करो तो इंडिया में कोर्ट बैकलॉग से रिलेटेड एक एडिटोरियल है, इसको देखेंगे। ईरान में पॉलिटिकल क्रॉस रोड, ये जो आपको पता है महसा अमीनी की डेथ के बाद ईरान में कितना भयंकर बवाल हुआ है, तो इस रिस्पेक्ट में एक न्यूज़ है। फिर trust and mistrust in Karnataka, आपको पता है कर्नाटका में एस वी ई ई पी नाम की कंपनी ओवरऑल इलेक्टोरल वोर, मतलब इलेक्टोरल जो रोल है ना, उसको अमेंड करने में गलत तरीके से काम कर रही थी। इलेक्शन कमीशन के जो ऑफिशियल्स हैं उनको ग्राउंड लेवल पे जाके इंफॉर्मेशन इकट्ठी करनी होती है इलेक्टोरल रोल के रिवीजन के लिए, लेकिन ये एस वी ई पी जो कि एक एनजीओ है उसको आईडी कार्ड इशू किए गए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बूथ ऑफिसर्स के, और ग्राउंड लेवल पे जाके ये सर्वे कर रहे थे, तो उस सर्वे के आधार पर बहुत सी एंट्रीज डिलीट की गई और ऐड की गई। तो ये मुद्दा क्या है इसको समझेंगे यहाँ पे। ये जो बिल्किस बानो रेप जजमेंट आया था उसको लेके गुजरात सरकार ने जो डिसीजन दिया है, ग्यारह लोगों को छोड़ दिया, उसको लेके एक न्यूज़ है, इसके बारे में बात करेंगे। जीएसटी काउंसिल मेंबर्स कैसे इनडायरेक्ट टैक्स रिजीम को और इफेक्टिव कर रहे हैं, इसके बारे में बात करेंगे। तो इतनी सारी न्यूज़ है, जल्दी जल्दी करके इनको यहाँ पे देखेंगे। जो सबसे क्रक्स पॉइंट है वो मैं आपको बताऊंगा। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, पिचिन। पिचिन नाम का, पिचिन का एक्चुअली में अगर आप लिटरली मतलब निकालेंगे तो आपको ज्यादा मतलब समझ में आएगा नहीं। बेसिकली आप किसी चीज में कुछ कंट्रीब्यूट करो, ठीक है ना, किसी और को अपने आप से मिला के, अपने आप को किसी और चीज के साथ मिला के कंट्रीब्यूट करो, तो उसको आप पिचिन बोलते हो। जैसे फॉर एग्जांपल कुछ दोस्तों ने मिलकर पैसा पिचिन किया और उससे एक प्रेजेंट खरीदा अपने किसी एक दोस्त के लिए, तो उसको आप बोलते हो पिचिन। पिचिन मतलब देखिए फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे सेंटेंस भी देखिए, let's all pitch in a few dollars so that we can buy Sally a good present for her birthday. तो ये होता है पिचिन, मतलब तीन चार लोगों ने पैसा मिलकर पिचिन किया, कंट्रीब्यूट किया और उससे उसके लिए प्रेजेंट खरीदा, मतलब कंट्रीब्यूशन के रिस्पेक्ट में आप पिचिन का मतलब समझ सकते हैं।
आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। इंस्टाग्राम पर आपसे जुड़ता हूँ, Telegram Group पे आपको लेक्चर पीडीएफ और नोटिफिकेशन दोनों मिल जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से लेक्चर शेयर करें इस पर्टिकुलर वीडियो की प्रमोशन के लिए, इसकी एल्गोरिदम में you know और रिकमेंडेशंस के लिए यूट्यूब के अंदर। चलिए न्यूज़ पहली, GS paper two, government policies and intervention, citizenship part to be eased for six minority groups from three nations. तो भैया पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश से आने वाले हिंदू, सिख, पारसी, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट, जैन, इनके लिए कुछ चेंजेस किए हैं केंद्र की सरकार ने, जिससे इनके लिए जो इंडिया की सिटीजनशिप है वो लेनी वो थोड़ी और आसान हो जाएगी। क्या है, जब ये इंडिया के अंदर एंट्री मारे थे तब इनके पास वीजा डॉक्यूमेंट्स थे, प्रॉपर वैलिड डॉक्यूमेंट्स थे, मतलब इनका पासपोर्ट भी एक्टिव था, ओके, इनके पास लॉन्ग टर्म वीजा थे या फिर टूरिस्ट वीजा थे, और उसके बेसिस पे इन्होंने इंडिया के अंदर एंट्री मारी थी। लेकिन अब एंट्री मारे हुए काफी साल हो चुके हैं, इनका जो पाकिस्तानी पासपोर्ट है वो एक्सपायर हो चुका है, इनके जो वीजाज हैं वो एक्सपायर हो चुके हैं, लेकिन तब भी भारत सरकार ने इनको परमिशन दी इंडिया में रहने की। देखिए 2015 में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने सिटीजनशिप रूल्स को चेंज किया और ये बोला कि 31 दिसंबर 2014 को या इससे पहले ये छह कम्युनिटीज के लोग जो इंडिया के अंदर एंट्री मार रहे थे फ्रॉम पाकिस्तान, अफगानिस्तान एंड बांग्लादेश, अगर इनका पासपोर्ट एक्सपायर हो गया है तो भी पासपोर्ट एक्ट और फॉरेनर्स एक्ट का वॉयलेशन इनके ऊपर नहीं लगेगा, ये इंडिया के अंदर रह सकते हैं। मतलब 2015 में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने कानून निकाला कि 31 दिसंबर 2014 को या उससे पहले अगर इन तीन कंट्रीज से छह माइनॉरिटी के लोग इंडिया के अंदर आए हैं, इनका पासपोर्ट अगर लैप्स हो गया है, इनका वीजा लैप्स हो गया है, तो भी इंडिया में लीगली रह सकते हैं, इनको बाहर नहीं भगाया जाएगा। पासपोर्ट एक्ट और फॉरेनर्स एक्ट के प्रोविजंस इनके ऊपर लागू नहीं होंगे। मतलब टेक्निकली इंडिया ने इनको यहाँ पर रहने के लिए अलाउ किया। लेकिन अब समझिए, जो सिटीजनशिप पोर्टल है भारत सरकार का, उसके ऊपर जब ये माइनॉरिटी सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करती हैं तब प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि इनका जो पासपोर्ट एक्सपायर हो चुका है, जो वीजा एक्सपायर हो चुका है, उसको वैलिड डॉक्यूमेंट नहीं माना जाता है। तो अब मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स अपने सिटीजनशिप पोर्टल को रीजिक कर रहा है, अमेंड कर रहा है, और इन छह माइनॉरिटीज के जो एक्सपायर्ड पासपोर्ट और वीजा है ना, इनको वैलिड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट माना जाएगा इनकी वीजा एप्लीकेशन, इनकी सिटीजनशिप एप्लीकेशन में। ये ऐसा सरकारी सोर्स का बोलना है अभी के लिए। जो एमएचए है, जो कि सिटीजनशिप पोर्टल चलाता है, वो केवल उन एक्सपायर्ड पासपोर्ट्स को सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट मानता है जो कि हिंदू और सिख एप्लीकेंट्स के हैं और पाकिस्तान और अफगानिस्तान में इशू हुए हैं। लेकिन अब पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश से इशू होने वाले हिंदू, सिख, बुद्धिस्ट, क्रिश्चियन, जैन, पारसी के एक्सपायर्ड पासपोर्ट्स को भी वैलिड डॉक्यूमेंट में यहां पे काउंट किया जाएगा।
और ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि बहुत सारी you know corruption की न्यूज निकल के आ रही। फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए, 2018 में मैनुअल स्क्रीनिंग के समय पे जो बाहर से माइनॉरिटीज आई हैं उनको इंडिया की सिटीजनशिप देने में ग्राउंड लेवल पे काफी करप्शन हो रहा था, इसलिए सरकार ने इस प्रोसेस को ऑनलाइन मूव कर दिया। उसके साथ साथ देखो, इन लोगों को और प्रकार की भी परेशानियां झेलनी पड़ती हैं। जैसे कि एक पाकिस्तानी हिंदू है जो इंडिया के अंदर 2010 में घुसा, अब आज की डेट में हो सकता है उसका जो पासपोर्ट है वो एक्सपायर हो गया हो, हो ही गया होगा, क्योंकि हर कंट्री अपने नागरिक को 10 साल के लिए पासपोर्ट देती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मुझे 2021 में पासपोर्ट इशू हुआ है तो उसकी एक्सपायरी डेट 2031 होगी। 10 साल के लिए अमूमन इंडिया में पासपोर्ट इशू होता है, बाहर कंट्रीज में हो सकता है कुछ अलग समय के लिए हो। तो एक समय के बाद आपका पासपोर्ट एक्सपायर हो जाएगा। तो अब पाकिस्तानी हिंदू अगर इंडिया में है और उसको वैलिड पासपोर्ट चाहिए सिटीजनशिप के लिए, तो उसको दौड़ के जाना पड़ेगा पाकिस्तानी हाई कमीशन में, और पाकिस्तानी हाई कमीशन वाले उससे पैसा मांगेंगे कि तुम्हारा पासपोर्ट रिन्यू करने के लिए पैसा दो। तो इस कंटेक्स्ट में इन लोगों को परेशानी होती है, सब कुछ अपना काम घर बाहर छोड़ के इंडिया में आए हैं। इंडिया में भी ऐसा तो है नहीं कि इनके सामने पूरा पैसा भर के फेंक दिया हो, इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज यहाँ पे भी लिमिटेड हैं, यहाँ पे भी वो स्ट्रगल कर ही रहे हैं। तो ऐसे केसेस में इनको ज़्यादा परेशानी ना हो, इसलिए इस प्रकार के नियम कानून में चेंजेस कर रही है भारत सरकार। ठीक है, फिर though they were exempt from facing any criminal action for illegally staying in India, the online portal does not accept the expired documents to process their citizenship applications. मतलब भले वो इंडिया में इलीगली स्टे कर रहे हो, उनका पासपोर्ट एक्सपायर हो गया है, उनका वीजा का टाइम लिमिट एक्सपायर हो गई है, तो स्टे कर रहे हैं इंडिया में, ये उनका क्रिमिनल क्राइम नहीं है, भारत सरकार ने अलाउ कर दिया। लेकिन उनके सिटीजनशिप एप्लीकेशन को प्रोसेस करने के लिए उनका expired process, expired passport as a valid document consider नहीं किया जा रहा था। आप देखिए, पाकिस्तान से बहुत सारे लोग इंडिया के अंदर लॉन्ग टर्म वीजा पे आए हैं या पिलग्रिम वीजा पे आए। लॉन्ग टर्म वीजा 5 साल के लिए दिया जा रहा था और ज्यादातर केसेस में लॉन्ग टर्म वीजा वही अप्लाई करते थे जो भारत के नागरिक बनना चाहते थे। और भारत सरकार ने भी एक लॉन्ग टर्म वीजा दिया है, तो भारत सरकार ओवरऑल एक प्रकार का प्रीकर्सर दे रही है टू इंडियन सिटीजनशिप। अब इस कंटेक्स्ट में देखो, जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 लागू किया था भारत सरकार ने, अगर ये प्रॉपर तरीके से ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट हो जाता तो चीजें काफी आसान हो जाती। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 ये बोलता है कि 31 दिसंबर 2014 को या इससे पहले इन 6 नॉन मुस्लिम कम्युनिटीज के लोग जो 3 नेबरिंग कंट्रीज से आए हैं, इनको ओवरऑल नागरिकता दी जाएगी इंडिया की। लेकिन प्रॉब्लम यह कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के अंदर जो नियम कानून है वो अभी नोटिफाई नहीं किए गए हैं। रीजन बीइंग आपको पता है कि सी ए ए को लेकर कितना बवाल हुआ है, बांग्लादेश के साथ रिश्ते सुधारने के लिए सी ए के रूल्स नोटिफाई नहीं कर रही है सरकार। कहीं ना कहीं सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को पास तो करा दिया सरकार ने, बट रूल्स नोटिफाई नहीं किए। और ऑब्वियसली बात है, जब रूल्स नोटिफाई होंगे तब भी सरकार के अगेंस्ट एक रिन्यूड बैकलैश आएगा।
तो अगर ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट पास हो जाता तो 2000 से 14 से पहले जितनी भी माइनॉरिटीज इंडिया के अंदर घुसी हैं और पाँच साल तक अगर वो रह चुकी हैं, मिनिमम पाँच साल रह चुकी हैं, मतलब पहले 11 और या 12 साल की जो रिक्वायरमेंट थी वो नहीं चलेगी, सिर्फ पाँच साल का अगर आपका स्टे हो चुका है इंडिया के अंदर तो भी आपको इंडिया की नागरिकता दे दी जाएगी। लेकिन चूँकि अब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के रूल्स नोटिफाई नहीं हुए हैं तो प्रॉपर तरीके से सी ए ए प्ले में नहीं आया है। इसी कंटेक्स्ट में अलग-अलग प्रकार के नियम कानून भारत सरकार को निकालने पड़ रहे हैं, जिसमें एक नियम कानून ये है कि ओवरऑल बाहर की माइनॉरिटीज का अगर पासपोर्ट और वीजा एक्सपायर हो गया है तो भी वो पासपोर्ट वीजा वैलिड डॉक्यूमेंट्स के तौर पे माना जाएगा सिटीजनशिप एप्लीकेशन में। इंडिया के अंदर अठारह हजार रजिस्टर्ड पाकिस्तानी हिंदू हैं जो सिटीजनशिप का इस्तेमाल इंतजार कर रहे हैं। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने पार्लियामेंट को दिसंबर 2021 में बताया था कि 2018 से लेकर 2021 में भारत सरकार के पास 8,244 सिटीजनशिप एप्लीकेशंस आई हैं माइनॉरिटी ग्रुप्स की, जिसमें से सिटीजनशिप ग्रांट की गई 3,117 को। एमएचए की एनुअल जो रिपोर्ट है 2021-22 की, कोविड ईयर 2021 की, उसमें अप्रैल से दिसंबर में 1414 सिटीजनशिप सर्टिफिकेट्स दिए गए हैं माइनॉरिटी कम्युनिटीज के मेंबर्स को, जो कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से आए थे। ठीक है भाई, तो ये है दो हज़ार चार सौ उनतालीस लॉन्ग टर्म वीजास ग्रांट किए गए थे एमएचए के द्वारा माइनॉरिटी कम्युनिटीज को मार्च से दिसंबर 2021 में। इसमें दो हज़ार एक सौ तिरानवे पाकिस्तान की माइनॉरिटीज को, दो सौ सैंतालीस, दो सौ सैंतीस अफगानिस्तान की माइनॉरिटीज को, नौ बांग्लादेश की माइनॉरिटीज को। Next, GS paper two judiciary flight safety. Delhi high court ने बोला है कि ठीक है भाई, रैंडम डोपिंग टेस्टिंग को पायलट्स और एयर ट्रैफिक कंट्रोल में काम करने वाले लोगों के लिए हम अलाउ करते हैं। तो justice Pratibha M Singh of Delhi high court ये क्या बोल रही हैं? After perusing C A R civil aviation requirement as also after hearing parties and their counsels, it is clear that testing of personnel for psychoactive substances is essential considering the nature of services being rendered. अब हुआ यह है कि ये जो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन, इसने क्या किया, सितंबर 2021 में C A R, C A R क्या है यहाँ पे, सिविल एविएशन रिक्वायरमेंट, इसका जो सेक्शन 5 है ना, जो कि एयर सेफ्टी से डील करता है, इसमें यह बोला कि रैंडम बेसिस पे जो भी फ्लाइट अटेंडेंट्स हैं, पायलट्स हैं, एयर ट्रैफिक कंट्रोल में काम करने वाले लोग हैं, इनके साइको एक्टिव सब्सटेंसेस की टेस्टिंग हो सकती है। मतलब ये कहीं डोपिंग का इस्तेमाल तो नहीं कर रहे। जैसे फॉर एग्जांपल मूवीज में आपने देखा होगा कई बार, अभी रिसेंटली रनवे मूवी आई थी, इससे पहले भी कुछ मूवीज आई हैं जहाँ पे क्या होता है कि जो पायलट्स हैं वो किसी फॉरेन असाइनमेंट पे गए, वहाँ पे उनका एक दिन का लेओवर था, और वैसे तो उनको फ्लाइट से पहले एक नींद लेनी है, लेकिन वो किसी क्लब में चले गए, क्लब में जाके उन्होंने शराब वराब पी, ठीक से नींद नहीं ली, और उसके बाद सिर्फ तीन घंटे सो के या दो घंटे सो के फ्लाइट उनको उड़ानी है लंबी दस या पंद्रह घंटे की, तो उन्होंने ड्रग्स खा लिए और उसके बाद वो फ्लाइट उड़ाने चले गए। तो इससे क्या उन्होंने पैसेंजर्स की सेफ्टी को खतरे में डाल दिया। तो इसीलिए ओवरऑल समय समय पे रैंडम बेसिस पे इन एविएशन में काम करने वाले लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी को देखते हुए डीजीसीए ने बोला है कि सीएआर के सेक्शन 5 की एयर सेफ्टी गाइडलाइंस के अंदर समय समय पे इनका साइको एक्टिव सब्सटेंसेस के लिए टेस्ट किया जाएगा। लेकिन इस बात को लेके अपोजिशन कर रहे हैं एयर ट्रैफिक कंट्रोल में काम करने वाले लोग और एविएशन सेक्टर में काम करने वाले लोग। अब ये लोग क्या बोल रहे हैं? ये लोग बोल रहे हैं कि भाई देखिए, हम मतलब एयर ट्रैफिक कंट्रोल में काम करने वाले जो आप कह लो लोग हैं और जो एयर हॉस्टेसेस हैं, या फिर कह लीजिए सिर्फ एयर हॉस्टेसेस नहीं होती, जो आप फ्लाइट वगैरह में जाते हो, जो फ्लाइट अटेंडेंट्स हैं वो मेल फीमेल दोनों होते हैं, जो पायलट्स वगैरह हैं, ये कुछ लाइफ टाइप मेडिकेशंस भी लेते हैं, हाइपरटेंशन की मेडिसिन लेते हैं, डायबिटीज़ की मेडिसिन लेते हैं, तो इन मेडिसिन का टेस्ट भी पॉजिटिव आ जाएगा तो भी इनकी नौकरी वगैरह जा सकती है। तो केंद्र की सरकार ने क्लियर किया कि देखिए, जब हम आपको साइको एक्टिव सब्सटेंसेस का टेस्ट लेंगे ना, तो हम सिर्फ कुछ सब्सटेंसेस को टेस्ट करेंगे, जैसे amphetamine, amphetamine type stimulants, opiates, metabolites, cannabis, marijuana, cocaine, barbiturates and benzodiazepine. केवल इस आठ प्रकार के केमिकल सब्सटेंसेस का टेस्ट किया जाएगा रैंडम बेसिस पे। अगर ये पॉजिटिव आते हैं तो फर्दर टेस्ट किए जाएँगे। देखिए, एक सिंपल सा यूरिन कलेक्शन होगा, यूरिन कलेक्शन पे टेस्ट होगा आपका, वो टेस्ट पॉजिटिव निकलता है तो बाकी एडमिनिस्ट्रेशन टेस्ट किए जाएँगे। और ऐसा क्यों है? तो देखिए, सिविल एविएशन रिक्वायरमेंट जो कि 31 जनवरी 2022 से प्ले में आया है, ये रैंडम टेस्टिंग इसलिए कहता है क्योंकि इस प्रकार के सब्सटेंसेस का अब्यूज करते हैं अगर फ्लाइट अटेंडेंट्स, तो बिहेवियरल, कॉग्निटिव और फिजियोलॉजिकल चेंजेस आ सकते हैं और आपकी परफॉर्मेंस के समय पे ये निगेटिव इंपैक्ट डाल सकता है। अब जो अपोज कर रहे हैं ना सिविल एविएशन में काम करने वाले लोग, वो ये भी बोल रहे हैं कि डीजीसीए ये एक्चुअली में ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट कैसे करेगा, डीजीसीए के पास तो enough number of medical review officer ही नहीं है। जब इनके पास enough number of medical review officer ही नहीं है, ग्राउंड लेवल पे चीजें इंप्लीमेंट कैसे करेंगे। दूसरा, कल की डेट में मान लो किसी का टेस्ट होता है और टेस्ट रिजल्ट पॉजिटिव आ जाता है, लेकिन उस इंडिविजुअल ने ओवरऑल ऐसा कोई भी सब्सटेंस कंज्यूम नहीं किया है, तो उसके पास कोई एपेलेट रेमेडी नहीं है। मतलब सेक्शन 5 ऑफ द CAR के अंदर ये जो टेस्टिंग बताई गई है, अगर टेस्टिंग में रिजल्ट मान लो उस इंडिविजुअल के अगेंस्ट आता है तो उस इंडिविजुअल के पास एपेलेट रेमेडी क्या है, वो अपने आप को बचाने के लिए कौन सी कोर्ट में जाएगा, ऐसा कोई भी एपेलेट मैकेनिज्म यहाँ पे नहीं देखा गया। लेकिन डीजीसीए ने साफ-साफ बोला है कि देखिए, हम रिस्पॉन्सिबल तरीके से यहाँ पे टेस्टिंग कर रहे हैं, हाइपरटेंशन और एंटी डायबिटिक मेडिकेशंस को यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया जा रहा है। हम मानते हैं, डीजीसीए मानता है कि हमारे पास मेडिकल रिव्यू ऑफिसर्स कम है, लेकिन धीरे-धीरे करके हम उनका रिक्रूटमेंट कर रहे हैं। ओवरऑल बहुत सारे लोग ऑनलाइन ट्रेनिंग ले रहे हैं, कुछ समय बाद वो मेडिकल रिव्यू ऑफिसर के तौर पे एलिजिबल भी हो जाएँगे। ठीक है, पायलट्स और एयर ट्रैफिक कंट्रोल में काम करने वाले लोगों का एप्रीहेंशन ये है कि मान लो कल की डेट में कोई स्टाफ पॉजिटिव आ जाता है तो उसको इमीडिएट ड्यूटी से हटा दिया जाएगा। लेकिन डीजीसीए ने क्लैरिफाई किया है कि पहली बार टेस्ट सब पे नहीं होगा, 10% रैंडम लोगों के ऊपर होगा। पहले यूरिन टेस्ट होगा, यूरिन टेस्ट पॉजिटिव होता है तो फिर एक दूसरा टेस्ट होगा।
और अगर वो भी पॉजिटिव निकलता है तो उस केस में उस इंडिविजुअल की काउंसलिंग की जाएगी, इस बात को चेक किया जाएगा कि वो किस हद तक ड्रग अब्यूज में इन्वॉल्व है, किस हद तक उसके खून में साइकोएक्टिव सब्सटेंसेस का लेवल्स है, और उस हिसाब से फिर डिसीजन लिया जाएगा कि उसकी काउंसलिंग करनी है या उसे नौकरी पर रखना है, रिहेबिलिटेशन सेंटर में भेजना है, डी एडिक्शन सेंटर भेजना है, क्या करना है ये तब डिसाइड करेंगे। देखिए, अब मेरे हिसाब से तो अगर भारत सरकार ने, डीजीसीए ने साइको एक्टिव सब्सटेंसेस की टेस्टिंग के नॉर्म्स रखे हैं तो उसमें गलत क्या है? यही तो चेक किया जा रहा है कि आपने ड्रग्स तो कंज्यूम नहीं किए। तो अगर आपने ड्रग्स कंज्यूम किए हैं तो definitely you are not eligible for working in ATC और for working as a pilot और फ्लाइट अटेंडेंट, क्योंकि वहां पे आप बहुत सारे लोगों की सिक्योरिटी और सेफ्टी के लिए रिस्पॉन्सिबल हो। तो ये एक न्यूज़ थी जो मैंने आपसे डिस्कस की, इंपॉर्टेंट थी। Next, GS paper 3 defence, missile destroyer INS Mormugao commission into Indian Navy. तो state of the art warship INS Mormugao, जो कि इंडिया की इंडिजीनियस डिफेंस प्रोडक्शन कैपेबिलिटी का रिप्रेजेंटेटिव है, ऐसा बोला है डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह साहब ने 18 दिसंबर को। उन्होंने बोला है कि ये आईएनएस मोर्मुगाओ अब ऑफिशियली कमीशन हो रहा है इंडियन नेवी में। वैसे मैं बता दूं, ये जो आईएनएस मोर्मुगाओ है ये लॉन्च हुआ था सितंबर 2016 में, कई साल तक इसके सी ट्रायल्स चले। 19 दिसंबर 2021 को इसके सी ट्रायल्स चले। 19 दिसंबर 2021 को ही 60 साल हुए थे गोवा लिबरेशन के फ्रॉम पोर्तुगीज रूल, ठीक है ना। इसका जो कमीशनिंग हुई है वो ऑपरेशन विजय वाले दिन हुई है। ये ऑपरेशन विजय 1961 में उसी दिन लॉन्च हुआ था जब गोवा को पोर्तुगीज रूल से फ्री कराया गया था। ये जो आईएनएस मोर्मुगाओ नाम है ना, ये अपने आप में ही कोस्टल स्टेट ऑफ गोवा की हिस्टोरिक पोर्ट सिटी का नाम है। इस पर्टिकुलर वॉरशिप को बनाया गया मझगांव डॉक शिपयार्ड्स लिमिटेड द्वारा, जो कि मुंबई में स्थित है। INS Mormugao is second of the 4 Visakhapatnam class destroyers. जो पी फिफ्टीन बी प्रोजेक्ट है ना इंडिया का, जिसके अंदर स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर्स बनाए जा रहे हैं, उसमें से 4 में से जो दूसरा था वो आईएनएस मोर्मुगाओ था। ओके, इसको डिजाइन किया गया Indian Navy warship design bureau के द्वारा। तो आईएनएस मोर्मुगाओ के अंदर state of the art weapons और sensors, surface to surface and surface to air missile defence system है, मॉडर्न सर्वेलेंस रडार है। ओके, 30 नॉट्स तक की स्पीड पे ये ऑपरेट कर सकता है। न्यूक्लियर, बायोलॉजिकल और केमिकल वॉरफेयर कंडीशंस में ये लड़ सकता है। मोर्मुगाओ ये जो नाम है ये भी अपने आप में बहुत सिग्निफिकेंट है, क्योंकि इंडिया के मैरीटाइम ट्रेड में जो गोवा का ये शहर है मोर्मुगाओ, उसने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। पास्ट में मोर्मुगाओ गोवा का एक बहुत बड़ा पोर्ट हुआ करता था। It is one of the oldest and largest ports of not only of Goa, of the country. तो चाहे मोर्मुगाओ पोर्ट की बात कर लो, चाहे मोर्मुगाओ फोर्ट की बात कर लो, दोनों का इंपॉर्टेंस रहा है। मोर्मुगाओ फोर्ट वो फोर्ट है जहां पे 17वीं शताब्दी में मराठा कैंपेन हुआ था पुर्तगीज के अगेंस्ट अंदर छत्रपति संभाजी, जो कि शिवाजी के बेटे थे। तो अपने आप में हिस्टोरिकल ट्रेड, अ, सिग्निफिकेंस भी है ओवरऑल इस पर्टिकुलर मोर्मुगाओ शहर का, इसके पोर्ट का, इसके फोर्ट का, और इसी के नाम पे पड़ गया नाम इसका आईएनएस वॉरशिप का। फिर नेक्स्ट भाई, डायरेक्ट टैक्स रेवेन्यू कलेक्शन कितने हुए हैं?
तो भाई 17 दिसंबर तक, मतलब 1 अप्रैल 2022 से 17 दिसंबर 2022 तक नेट डायरेक्ट कलेक्शन 2022-23 में डायरेक्ट टैक्सेस के हुए हैं 11 लाख करोड़ के, ठीक है ना भाई। और ग्रॉस टैक्स कलेक्शन कितने हुए हैं? तेरह दशमलव तिरसठ लाख करोड़ के। ग्रॉस टैक्स कलेक्शन और नेट टैक्स कलेक्शन में क्या फर्क है? देखिए, आपने इनकम टैक्स रिफंड के बारे में सुना होगा कि भाई आपका इनकम टैक्स ज्यादा कट गया, आपने इनकम टैक्स डिक्लेरेशन फाइल किया और उसके बेसिस पे आपको रिफंड आ गया। तो कई बार क्या होता है कि आप जितना आपका टैक्स बनता है उससे ज़्यादा भर देते हो और बाद में रिफंड ले लेते हो कि भाई मैंने इस स्कीम में इतना इन्वेस्ट किया, इस एनजीओ को इतना पैसा दिया तो मैं टैक्स एग्जेम्पशन के लिए वैलिड हूँ, तो बाकी पैसा आपका जो टैक्स कटा था वो रिफंड आ गया। तो इसी हिसाब से देखा जाए तो नेट टैक्स कलेक्शन मतलब जो ग्रॉस टैक्सेस का कलेक्शन हुआ है, इसमें से जो रिफंड दे दिया सरकार ने इंडिविजुअल टैक्स पेई को, उसके बाद जो पैसा बचा वो हो गया आपका नेट टैक्स कलेक्शन। तो net tax direct tax collection 17 दिसंबर 2022 तक है 11 लाख करोड़ से थोड़ा ज्यादा, पिछले साल के अमाउंट से उन्नीस दशमलव इक्यासी प्रतिशत ज्यादा है। पिछले साल 17 दिसंबर तक जो अमाउंट कलेक्शन हुआ था वो हुआ था नौ लाख सैंतालीस हजार नौ सौ उनसठ करोड़ का, इस बार 11 लाख करोड़ से थोड़ा ज्यादा है। तो इस बार जो नेट डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन है eleven lakh thirty five seven fifty four crore का, इसमें से कॉर्पोरेट इनकम टैक्स है six lakh six thousand six seventy nine crore और पर्सनल इनकम टैक्स जिसमें सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स जुड़ा हुआ है वो है five lakh twenty six thousand four seventy seven crore. अब आप बोलोगे सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स क्या होता है? तो स्टॉक मार्केट्स में किसी एक पर्टिकुलर शेयर को बेचने पे और खरीदने पे एक छोटा सा ट्रांजैक्शन टैक्स चार्ज किया जाता है जिसको आप बोलते हो सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स, तो वो अमाउंट भी यहाँ जुड़ा हुआ है। इसी रिस्पेक्ट में देखा जाए तो ग्रॉस इनकम टैक्स कलेक्शन कितना है? तो ग्रॉस इनकम टैक्स कलेक्शन बढ़ा है 26%, तो 17 दिसंबर तक वो है तेरह दशमलव तिरसठ लाख, पिछले साल था दस दशमलव तिरासी लाख। ओके, अब इसमें एडवांस टैक्स कलेक्शन को भी जोड़ा गया। एडवांस टैक्स कलेक्शन मतलब कि ओवरऑल साल खत्म नहीं हुआ है, बट फिर भी मेरे आपके जैसे लोग जो बिजनेस कर रहे हैं या फिर कहीं नौकरी कर रहे हैं, उन्होंने अपनी इनकम को एस्टिमेट करके एडवांस टैक्स कलेक्शन बेसिस पे आप कह लो टैक्स भर दिया, तो वो हो गया पांच लाख इक्कीस हजार तीन सौ दो करोड़ का। Tax deducted at source TDS है छह लाख चवालीस हजार सात सौ इकसठ करोड़ का। सेल्फ असेसमेंट टैक्स बढ़ा गया एक दशमलव चार लाख करोड़ का। ठीक है, यही डाटा 30 नवंबर 2022 तक कितना था नेट डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन का? 8.77 लाख करोड़। धीरे धीरे करके बढ़ रहा है। फिर कुछ और फिगर्स दिए गए हैं, जैसे पहले, सेकंड और थर्ड क्वार्टर ऑफ 2022-23 के लिए जो टैक्स कलेक्शन है वो बारह दशमलव तिरासी परसेंट हायर है पिछले साल के चार दशमलव बासठ लाख करोड़ से। तो ये अब कुछ ऐसे फिगर्स हैं जो इतना भी डिटेल में जानने जरूरी नहीं है। एक आइडिया आपको 17 दिसंबर तक के टैक्स कलेक्शन का मैंने दे दिया। अब समय समय पे ये न्यूज आती रहती है, 17 दिसंबर तक कितना टैक्स कलेक्ट हुआ, फरवरी तक कितना हुआ, मार्च तक कितना हुआ, ये समय समय पे आता रहता है। डायरेक्ट टैक्स क्या है? तो डायरेक्ट टैक्स एक ऐसा टैक्स है जो कि पर्सन या ऑर्गेनाइजेशन डायरेक्ट टैक्स कलेक्टर को देता है। फॉर एग्जाम्पल डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स में यही फर्क है। आप मार्केट में जाइए और मार्केट में जाके कोई सामान खरीदिए तो उस पर आपको जीएसटी पे करना पड़ेगा। जीएसटी एक प्रकार का इनडायरेक्ट टैक्स है। लेकिन जो टैक्स डायरेक्टली आप टैक्स कलेक्टर को पे करते हो, जैसे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को हम अपनी इनकम के ऊपर टैक्स देते हैं, तो that is a sort of direct tax.
देखो, income tax, property tax, personal property tax, taxes on assets, ये सब डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन की डेफिनेशन के अंदर आते हैं। Next, India pushes for a new biodiversity fund. GS paper 3 biodiversity में चीज काम की। देखिए, यूएन बायोडाइवर्सिटी कॉन्फ्रेंस हो रही है कनाडा के मॉन्ट्रियल में, ठीक है ना, और यहाँ पे भाषण दे रहे थे हमारे मिनिस्टर साहब। कौन है हमारे मिनिस्टर साहब? तो union environment minister Bhupendra Yadav साहब। अब इन्होंने यहाँ पे क्या बोला? इन्होंने ये बोला कि एक अर्जेंट नीड है कि हम नया और डेडिकेटेड फंड बनाएँ जो कि डेवलपिंग कंट्रीज को मदद करेगा पोस्ट 2020 ग्लोबल फ्रेमवर्क लाने के लिए, जिससे बायोडाइवर्सिटी लॉस को रोका जा सके या कम किया जा सके। यहाँ पे भी भारत सरकार और बाकी डेवलपिंग कंट्रीज फोकस कर रही हैं कि common but differentiated responsibilities and respective capability के आधार पर चीजों को किया जाए। देखिए, क्लाइमेट चेंज के अंदर सीबीडीआर का मैकेनिज्म काम करता है। सीबीडीआर का मैकेनिज्म कैसे, मतलब तो यूएस और यूके जैसी कंट्रीज ने पास्ट में बहुत सारे एनवायरमेंटल एमिशंस किए हैं, ग्लोबल ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन किए हैं, तो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा बनती है क्लाइमेट चेंज को लेके। इंडिया और चाइना जैसी कंट्रीज की कम बनती है, ठीक है भाई। उसी हिसाब से क्लाइमेट चेंज की वजह से बायोडाइवर्सिटी लॉस हुआ है, तो बायोडाइवर्सिटी लॉस को भी हॉल्ट करने के लिए, रोकने के लिए, रिस्ट्रिक्ट करने के लिए डेवलप्ड कंट्रीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा है, डेवलपिंग की कम है। इसी को आप बोलते हो सीबीडीआर इन बायोडाइवर्सिटी लॉस। अब इस बात को लेके क्या डेवलप्ड कंट्रीज मानेंगी? ऑब्वियसली बात नहीं मानेंगे। डेवलप्ड कंट्रीज बोलेंगी कि यार तुम डेवलपिंग कंट्रीज तो हर जगह यही राग अलापते रहते हो कि हमने पास्ट में किया है तो हमने पास्ट में किया तो हम ज्यादा रिस्पॉन्सिबल हैं, तुम भी तो बड़े स्केल पे कर रहे हो। इंडिया और चाइना जैसी कंट्रीज को डेवलपिंग डेवलप्ड कंट्रीज बोलती हैं। अभी के लिए 196 पार्टीज हैं कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी की। ये निगोसिएशंस को फाइनलाइज कर रही हैं जो कि बनाना चाहती हैं पोस्ट 2020 ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क। इस पर्टिकुलर फ्रेमवर्क में नए गोल्स होंगे, नए टारगेट्स होंगे जो कि बायोडाइवर्सिटी लॉस को रिवर्स कर सकते हैं। और इसके अंदर भी सीबीडीआर प्रिंसिपल को इंक्लूड करने की बात की जा रही है। अगर फाइनेंस रिलेटेड टारगेट्स देखो, मतलब जब भी पैसे की बात आएगी ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क के रिस्पेक्ट में, तो डेवलपिंग कंट्रीज बोलेंगी कि इस ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क के अंदर भी सीबीडीआर का फ्रेमवर्क होना चाहिए। मतलब जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो ज्यादा पैसा देंगी। क्यों ज्यादा पैसा देंगी? क्योंकि बायोडाइवर्सिटी लॉस के लिए भी कहीं ना कहीं क्लाइमेट चेंज रिस्पॉन्सिबल है, और क्लाइमेट चेंज हुआ है उस एमिशन के चलते जो कि इन डेवलप्ड कंट्रीज ने किया है, तो डेवलप्ड कंट्रीज को ज्यादा पैसा देना चाहिए। सीबीडी सीओपी 2015 में भी यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्टर, आप कह लो sorry CBD conference of party 15 convention on biological diversity, इस पे एनवायरनमेंट मिनिस्टर भूपेंद्र यादव साहब ने क्या बोला कि the successful implementation of a post 2020 GBF will depend on ways and means we put in place for an equally ambitious resource mobilization mechanism. ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। रिसोर्स मोबिलाइजेशन मैकेनिज्म मतलब ओवरऑल बायोडाइवर्सिटी लॉस को होल्ड करने के लिए पैसा कहां से लाओगे।
फिर मिनिस्टर साहब अगला क्या बोल रहे हैं? There is a need to create a new and dedicated mechanism for the provision of financial resources to developing country parties. Such a fund should be operationalized at the earliest to ensure effective implementation of the post-2020 GBF by all countries. तो इस कंटेक्स्ट में अगर आप देखो तो फाइनेंशियल रिसोर्सेज चाहिए एक डेवलपिंग कंट्री को बायोडाइवर्सिटी लॉस को कम करने के लिए। उसी के लिए हमको लेके आना है ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क। उसके अंदर एक प्रॉपर रिसोर्स मोबिलाइजेशन मैकेनिज्म होना चाहिए और उसमें सीबीडीआर का प्रिंसिपल आना चाहिए। अभी के लिए जो भी रिसोर्स मोबिलाइजेशन होता है वो होता है ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी के थ्रू, यूएनएफ ट्रिपल सी और UN convention to combat desertification. देखिए यूएनएफ ट्रिपल सी क्या है? United Nation framework convention on climate change. फिर UN convention to combat desertification. इन सब के अंदर अगर पैसा आता है तो कहां से आता है? ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी से आता है। तो बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के लिए केवल एक फंड यहाँ पे एग्जिस्ट करता है, एक और फंड चाहिए और वो आ सकता है किसके थ्रू? ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क के थ्रू, जिसके ऊपर निगोसिएशन चल रहा है। निगोसिएशन में क्या निकल के आता है क्या नहीं निकल के आता है ये देखेंगे। सीबीडीआर का प्रिंसिपल यहाँ पे इंक्लूड हो पाएगा नहीं हो पाएगा ये आगे आने वाले समय में पता चलेगा। इस समय पे कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी का जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 15 चल रहा है ना, इसमें एक और कोशिश कर रही है डेवलप्ड कंट्रीज। डेवलप्ड कंट्रीज चाहती हैं कि आप सब्सिडीज को एलिमिनेट कर दो फॉसिल फ्यूल प्रोडक्शन पे, एग्रीकल्चर पे, फॉरेस्ट्री पे और फिशरीज पे। कम से कम 500 बिलियन डॉलर्स की सब्सिडी कम करो। इंडिया ने साफ मना कर दिया। इंडिया ने बोला हम एग्रीकल्चर सेक्टर में सब्सिडी नहीं खत्म कर सकते, हम फिशरीज सेक्टर में और फॉरेस्ट्री सेक्टर में जो अपने फार्मर्स को सब्सिडी दे रहे हैं वो नहीं खत्म कर सकते, वो हमारी नेशनल प्रायोरिटी है। हमारे फार्मर्स वैसे ही सुसाइड कर रहे हैं, ऊपर से हम एग्रीकल्चर रिलेटेड सब्सिडी खत्म कर देंगे तो हमारे फार्मर्स भी सुसाइड करेंगे, हमारी फूड सिक्योरिटी भी कॉम्प्रोमाइज हो जाएगी। तो आप देख सकते हो कि इस सीओपी 15 में एक अलग ही प्रकार का निगोसिएशन चल रहा है, जिसमें डेवलप्ड कंट्रीज अपना राग अलाप रहे हैं, डेवलपिंग कंट्रीज अपना राग अलाप रही हैं। डेवलप्ड कंट्रीज एक तरफ बोल रहे हैं कि अपनी सब्सिडीज हटाओ, डेवलपिंग कंट्रीज दूसरी तरफ बोल रही हैं कि तुम पैसा ज्यादा दो, सीबीडीआर वाली रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके आओ। इंडिया का बोलना है कि भाई इंडिया की मेजॉरिटी रूरल पॉपुलेशन एग्रीकल्चर और अलाइड सेक्टर पे डिपेंडेंट है, तो हमें तो सब्सिडी देनी ही पड़ेगी सीड में, फर्टिलाइजर में, इरिगेशन में, पावर में, एक्सपोर्ट में। अच्छा, हम टारगेटेड सब्सिडीज देते हैं, यूएस जैसे ओवरऑल लमसम पैसा नहीं दे देते हैं कि फार्मर कॉमर्शियल बेसिस पे कुछ भी लगाए। देखा जाए तो यूएस अपने फार्मर्स को इंडिया से ज्यादा सब्सिडी देता है, लेकिन इंडिया का जो सब्सिडी टारगेटेड सब्सिडी वाला मैकेनिज्म है वो डब्ल्यूटीओ के अंदर अलाउड नहीं है। तो इसी कंटेक्स्ट में देखो तो ये जो पोस्ट 2020 ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क की जो निगोसिएशंस चल रहे हैं ना, वो काफी क्रूड हो रखे हैं इस समय पे। अलग-अलग तबके और ग्रुपिंग की जो कंट्रीज हैं वो अपना अलग-अलग राग अलाप रही हैं। सबका टारगेट यही है कि बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन किया जाए, इकोसिस्टम को रिस्टोर किया जाए एक होलिस्टिक और इंटीग्रेटेड मैनर में, नेचर बेस्ड सॉल्यूशंस को अडॉप्ट किया जाए, लेकिन उसके लिए इक्वालिटी की डिमांड कर रही है, इक्विटी तौर पे किया जाए, हिस्टोरिकल रिस्पॉन्सिबिलिटीज और इमिशंस को ध्यान में रखते हुए, ऐसा डेवलपिंग कंट्रीज का बोलना है। जबकि डेवलप्ड कंट्रीज चाहती हैं कि इस समय पे इक्विटेबल तरीके से सब लोग बराबर बराबर कंट्रीब्यूशन करें, जो कि डेवलपिंग कंट्रीज मान नहीं रही हैं।
ये जो ड्राफ्ट जीबीएफ है ना, ये एची बायोडाइवर्सिटी टारगेट्स को रिप्लेस करेगा। अभी के लिए इसमें 22 टारगेट्स और 4 गोल्स इंक्लूड किए गए जो 2030 तक बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करेंगे और उसके बाद 2050 का जो गोल है लिविंग इन हार्मोनी नेचर, इसको यहाँ पे पूरा करेंगे। जीबीएफ टारगेट्स में पॉल्यूशन कम करना, पेस्टिसाइड्स को कम करना, सब्सिडीज हार्मफुल टू नेचर को हटाना, इन्वेजिव एलियन स्पीशीज के फैलाव को रोकना, ये सब यहाँ पे इंक्लूड किया जाएगा। फिर भाई अगली न्यूज, उड़ीसा की क्योंझार डिस्ट्रिक्ट ने उन बेनिफिशरीज को फाइनलाइज किया है जिनको डीएमएफ का बेनिफिट मिलना चाहिए। देखिए ये अपने आप में एक अनफॉर्चुनेट न्यूज है। डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन नाम की जो स्कीम है वो आज से सात साल पहले लागू की गई थी। डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन एक स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है जो कि राज्य की सरकार उन डिस्ट्रिक्ट्स में लागू करती है जो माइनिंग से अफेक्टेड है। अगर देखा जाए तो इन बॉडीज को लीगली बनाया गया under section nine B of the mines and minerals development and regulation act 1957, जिसको जोड़ा गया था 2015 में अमेंडमेंट के थ्रू। मतलब 1957 वाले एक्ट में 2015 में अमेंडमेंट किया गया, सेक्शन 9 भी लाया गया और बोला गया कि डीएमएफ बनाए जाएंगे। 16 सितंबर 2015 से डीएमएफ यहाँ पे बनाए गए। डीएमएफ एक नॉन प्रॉफिट बॉडी की तरह काम करेगा, इसमें जो भी पैसा आएगा उस डिस्ट्रिक्ट में रहने वाले लोग जो कि माइनिंग से अफेक्टेड हैं उनके वेलफेयर में लगाया जाएगा। तो वहां पे जो ट्राइबल्स और दूसरे गरीब लोग रहते हैं उनको बेनिफिट होगा इससे। लेकिन क्योंझार के अंदर ये बेनिफिट उतना होता नजर नहीं आया। ऐसा नहीं है कि किसी भी वनरेबल इंसान को मदद नहीं मिली है, बट एक्चुअली में जिन लोगों को बड़े स्केल में मदद मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली है। अगर आप देखो तो क्योंझार डिस्ट्रिक्ट का ज्योग्राफिकल इलाका 8303 स्क्वायर किलोमीटर है, ह्यूजली रिच मिनरल रिजर्व्स में। यहाँ पे 2555 million tons of iron ore पाया जाता है। प्रति साल 50 million tons iron ore extract किया जाता है। उड़ीसा की इकोनॉमी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे खास बात यह है कि जो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन का फंड है ना क्योंझार डिस्ट्रिक्ट का, इसमें पैसा आया 8,840 करोड़। किसी भी डिस्ट्रिक्ट की डीएमएफ में इतना पैसा नहीं आया है जितना क्योंझार डिस्ट्रिक्ट में आया है। अपने आप में खतरनाक पैसा। इस पैसे से बहुत कुछ किया जा सकता था क्योंझार डिस्ट्रिक्ट के लोगों के लिए, बट किया नहीं गया। काफी पॉलिटिक्स हुई है रिसेंटली यहाँ पे। ओवरऑल बीजेपी और बाकी पॉलिटिकल पार्टी के फंक्शनरी रूलिंग पार्टी के ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं कि यहाँ पे जो पैसा खर्च किया गया, मतलब 3000 करोड़ रुपए इस 8840 करोड़ में से खर्च किया गया है और वो पॉलिटिकल अपीजमेंट के लिए खत्म किया गया। प्रॉपर तरीके से ग्राउंड लेवल पे डीएमएफ स्कीम के जो बेनिफिशरीज इनको आइडेंटिफाई नहीं किया गया है। जो लेटेस्ट बोर्ड मीटिंग हुई है ना, उसमें से 106 गांव के लोगों को और इंक्लूड किया गया है जो कि डायरेक्टली अफेक्टेड है माइनिंग से। मतलब अभी तक प्रॉपर तरीके से ओडिशा की सरकार ने उन विलेजेस को भी सेग्रीगेट नहीं किया है जो माइनिंग से डायरेक्टली अफेक्टेड है। ऐसा नहीं कि कोई भी विलेज नहीं इंक्लूड किया गया, बट बड़े स्केल पे जिस हिसाब से सर्वे और ऑडिट करके अफेक्टेड लोगों को आइडेंटिफाई करना था, उनके लिए बेनिफिशियल और यूजफुल प्रोग्राम्स चलाने थे, वो यहाँ पे ग्राउंड लेवल पे नहीं चलाए गए। इसलिए रिसेंटली अगर आप देखो तो कुछ हफ्ते पहले ही, एक दो महीने पहले ही 106 विलेजेस और यहाँ पे आइडेंटिफाई किए गए हैं जो कि माइनिंग से डायरेक्टली अफेक्टेड है, उनको डीएमएफ के अंदर मदद प्रोवाइड की जाएगी। तो सात साल हो चुके हैं इस प्रोग्राम को शुरू हुए, इतना समय क्यों लग रहा है बेनिफिशियरीज को आइडेंटिफाई करने में? इस बात को लेकर उड़ीसा की सरकार को क्रिटिसाइज किया जा रहा है। देखिए, इस डीएमएफ के अंदर इतना पैसा है कि क्योंझार के लोगों की जो लाइफ है उनको बहुत हद तक बदला जा सकता है। क्योंझार में बासठ प्रतिशत लोग पॉवर्टी लाइन के नीचे रहते हैं। बहुत सारे मार्जिनलाइज ग्रुप्स यहाँ पे ट्राइबल्स वगैरह पाए जाते हैं। 2011 सेंसस के हिसाब से यहाँ पे शेड्यूल ट्राइब चवालीस पॉइंट पाँच परसेंट है पॉपुलेशन की और शेड्यूल कास्ट ग्यारह पॉइंट बासठ परसेंट। जब डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन फंड बनाया जाता है उसमें बहुत सारे बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज होते हैं, रेवेन्यू डिविजनल कमिश्नर होता है या फिर कलेक्टर जो होता है डिस्ट्रिक्ट का वो इसका चेयरपर्सन होता है। Okay, additional district magistrate, district level officer इसके मेंबर्स होते हैं। बहुत सारे डिपार्टमेंट के मेंबर्स यहाँ पे एक्स ऑफिशियल मेंबर होते हैं, जैसे steel and mines, forest and environment, rural development works, S C S T development, health and family welfare department, सबके मेंबर्स यहाँ पे निकल के आते हैं। बट बहुत हद तक करप्शन की खबरें, पॉलिटिकल अपीजमेंट की खबरें, करप्शन ग्राउंड लेवल पे लोगों की मदद ना करना, इस प्रकार की खबरें यहाँ पे निकल के आ रही हैं। अब ठीक है, इसको ग्राउंड लेवल पे ठीक करने की कोशिश की जा रही है, बट सवाल वही उठता है कि इतनी देर से क्यों। चलिए अगली news, India's crushing court backlogs out of the box reform. Shri Ram Panchu साहब यहाँ पे बोल रहे हैं। देखिए, रिसेंटली जस्टिस डिलीवरी सिस्टम में डिले की बात आती है, कोर्ट में जो केस की पेंडेंसी है वो बढ़ती जा रही है, अक्सर कर हम सुनते रहते हैं। डी वाई चंद्रचूड़ साहब ने साफ साफ बोल दिया कि हाई कोर्ट के अंदर जितने भी जजेस की वैकेंसी है, अगर आप पूरी भर भी दोगे तो भी बहुत मेजर स्केल पे कोई पेंडेंसी खत्म नहीं होने वाली है, क्योंकि अगर ज़्यादा हाई कोर्ट के जज आ जाते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि वो सारे हाई कोर्ट के जज एफिशिएंटली काम करेंगे। तो सुशील कुमार मोदी जो कि चेयरमैन है parliament standing committee on law and justice के, इनका बोलना है कि आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग चाहिए इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो यहाँ पे श्रीराम पांचू साहब कुछ आइडियाज दे रहे हैं, मैं सिर्फ इन आइडियाज को डिस्कस करूंगा। इनका ये बोलना है कि हाई कोर्ट के जजेस रिटायर हो जाते हैं बासठ साल की उम्र पे, और बासठ साल की उम्र में भी इन जजेस के अंदर काफी जान बचती है ओवरऑल और लंबे समय तक काम करने के लिए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के जजेस पैंसठ साल पर रिटायर होते हैं। तो हम ओवरऑल ये जो रिटायरिंग जजेस है ना हाई कोर्ट की, इनको रिटायर ना करके इन एक्सपीरियंस्ड और फाइन जजेस जो बेस्ट लॉट है उसको रिटेन करके बासठ साल के बाद ओवरऑल उनकी एक्सपर्टीज को इस्तेमाल कर सकते हैं। बासठ साल पे अगर ये रिटायर हो जाएंगे तो जो भी इनके अंदर अच्छा काम अभी भी बचा हुआ है वो वेस्ट हो जाएगा। तो इनको पेमेंट देके, परक्यूसाइट्स देके ओवरऑल इनकी सर्विस को कुछ सालों से एक्सटेंड किया जा सकता है ताकि इनके बेस्ट टैलेंट को इस्तेमाल किया जा सके। ठीक है ना भाई। तो बासठ साल पे जो हाई कोर्ट के जजेस की रिटायरमेंट एज है, भले आप रिटायरमेंट एज को आगे एक्सटेंड मत करो, जो बेस्ट क्वालिटी के हाई कोर्ट जज रिटायर हो रहे हैं ना उनको रिटेन कर लो इनफॉर्मली और उनसे केसेस का डिस्पोजल कराओ, वो अपने आप में अच्छी बात हो जाएगी।
उसके साथ साथ जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस रिटायर हो चुके हैं उनको आप स्पेशल लीव पिटीशन में लगा सकते हो। Special leave petition article 136 of the constitution के अंदर सुप्रीम कोर्ट एंटरटेन कर सकता है। हजारों की तादाद में, हंड्रेड्स की तादाद में हर हफ्ते स्पेशल लीव पिटीशन फाइल होती है और जो करंटली वर्किंग सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं उनका बहुत हद तक टाइम इन स्पेशल लीव पिटीशन को डिस्पोज ऑफ करने में चला जाता है। तो बेटर ये रहेगा कि सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस रिटायर हो चुके हैं उनको आप इस्तेमाल करो स्पेशल लीव पिटीशन को डिस्पोज ऑफ करने, ताकि जो वर्किंग जजेस हैं वो ओवरऑल बाकी इंपॉर्टेंट केसेस को देख सकें। ये यहाँ पे बताया जा रहा है, ठीक है। मतलब स्पेशल लीव पिटीशन वाला काम सुप्रीम कोर्ट के रिटायरिंग जजेस को दे दो। फिर जो हाई कोर्ट के सीनियर मोस्ट एडवोकेट हैं उनको किसी दूसरे हाई कोर्ट का जज ऑनलाइन मोड में बनाया जा सकता है हफ्ते के किसी एक दिन पे, वीकेंड वगैरह पे। तो ये जो senior most high court advocates हैं ना, वो काफी अच्छे तरीके से काम कर पाएंगे। बात ये है, अपॉइंटमेंट आप करोगे भी कैसे? अगर किसी हाई कोर्ट के सीनियर एडवोकेट को हफ्ते में एक दिन के लिए भी आप जज बना रहे हो तो अपॉइंटमेंट किस प्रकार से करोगे? कॉलेजियम में जो रेगुलर जजेस के अपॉइंटमेंट हो रहे हैं वो तो सरकार अपॉइंट करती नहीं है। फिर कल्टिवेटिंग ऑनलाइन जस्टिस, कोविड नाइनटीन के समय पे बहुत तेजी से हमारे जजेस ने, हमारे कोर्ट्स ने, लॉयर्स ने इस ऑनलाइन जस्टिस के मैकेनिज्म को अडॉप्ट किया था। जब से कोविड नाइनटीन पैंडेमिक हटा है तब से फिर से हम ऑफलाइन मोड में आ गए। तो हमने जो ऑनलाइन गेन्स किए थे उनको यहाँ पे कैपिटलाइज, मटेरियलाइज करने की जरूरत है। तो जरूरी ये है कि physical hearings in crowded court rooms को हटा के ये जो ऑनलाइन जजमेंट, ऑनलाइन आप कह लो, you know, court hearing वाला मैकेनिज्म शुरू हुआ था, इसको फिर से यहाँ पे शुरू करने की जरूरत है। क्योंकि बात यह है कि अगर बासठ साल के बाद आप हाई कोर्ट के इंपॉर्टेंट जजेस को रिटायर्ड नहीं कर रहे हो, सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जजेस को स्पेशल लीव पिटिशंस में लगा रहे हो, तो आपको बहुत सारे सेक्रेटेरियल स्टाफ और जगह की जरूरत पड़ेगी, इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत पड़ेगी। वो इंफ्रास्ट्रक्चर की रिक्वायरमेंट को आप स्किप कर सकते हो अगर आप प्रोसीडिंग्स को डिजिटलाइज करते हो तो। और आखिरी में ऑथर बता रहा है कि लिटिगेशन में जाने की बजाय मीडिएशन के मैकेनिज्म को जितना फॉलो कर सको उतना फॉलो करो। लिटिगेशन में क्या होता है कि एक सिविल पार्टी एक सिविल डिस्प्यूट में दूसरी सिविल पार्टी के ऊपर इल्जाम लगा रही है, ठीक है ना, इसको आप बोलते हो लिटिगेशन। तो लिटिगेशन शुरू करने से पहले मीडिएशन पे भरोसा रखो। मीडिएशन में बहुत हद तक matrimonial cases, personal cases, marriage cases, property disputes, commercial disputes resolve हो सकते हैं। हजारों की तादाद में मीडिएशन स्कीम्स को लागू करके पिछले 20 साल में हमने ये देखा है कि इंथुजियास्टिक लॉयर्स मीडिएटर्स के थ्रू लाखों केस को हैंडल करते हैं और वो केसेस जल्दी डिस्पोज ऑफ भी हो जाते हैं। कहीं ना केस, अगर केस बहुत ज़्यादा सीरियस ना हो तो पार्टीज को भी पता होता है कि लंबे समय तक लिटिगेशन में जाने का कोई फायदा नहीं है, तो बेटर है कि मीडिएशन कर लो। तो मीडिएशन की इंपॉर्टेंस को यहाँ पे आइडेंटिफाई करना। इंडिया के अंदर एक इंडियन मीडिएशन सर्विस खोले जाने की जरूरत है। जैसे इंडियन जुडिशियल सर्विस की बात हो रही है ना, हालांकि इंडियन जुडिशियल सर्विस खोली नहीं गई, उसी प्रकार से एक इंडियन मीडिएशन सर्विस खोलो। ये इंडियन मीडिएशन सर्विस इंसेंटिव्स और डिसइंसेंटिव्स को आइडेंटिफाई करके लिटिगेशन में जाने की बजाय मीडिएशन स्टेज पे ही ओवरऑल केसेस को डिस्पोज ऑफ करने की कोशिश करेगी। तो ये कुछ आइडियाज यहाँ पे श्रीराम पांचू साहब ने बताया, जिनको थोड़े में मैंने आपको समझा दिया है।
फिर जाते हैं Iran at political cross road. Talmiz Ahmad साहब का ये आर्टिकल है। भाई महसा अमीनी नाम की एक लड़की की 22 साल की जो थी मृत्यु कर दी गई, इनको अरेस्ट किया गया मोरालिटी पुलिस के द्वारा और वहीं पे इनकी मृत्यु हो गई। ऐसा सुनने में आया कि इनको इतना मारा गया कि इनकी मौत हो गई। क्यों? क्योंकि ये ठीक तरीके से हिजाब नहीं पहन रही थी तो मोरालिटी पुलिस ने इनको अरेस्ट कर लिया था। उसके बाद से जबरदस्त डेमोन्स्ट्रेशन हुए हैं और जो वुमेन है वो ईरान की सड़कों पर उतर आई है वुमेन लाइफ फ्रीडम का नारा देते हुए। वैसे ऐसा नहीं है कि ईरान के अंदर पहले कभी प्रोटेस्ट नहीं हुए, ईरान के अंदर बहुत प्रोटेस्ट हुए हैं पहले, लेकिन इस बार के प्रोटेस्ट अपने आप में ही खतरनाक है और सरकार ने दबाया भी बहुत जबरदस्त तरीके से। सरकार ने जो रिप्रेशन किया है ना इन प्रोटेस्ट का, 500 लोगों की जान जा चुकी है, 20,000 लोग डिटेन हो चुके हैं, कईयों को डेथ सेंटेंस दिया जा चुका है, दो को तो एग्जीक्यूट भी कर दिया गया सरकार के द्वारा। 14 दिसंबर को United Nations Economic and Social Council ने UN Commission on the Status of Women से ईरान को एक्सपेल कर दिया, क्योंकि वुमेन के राइट्स को बहुत बुरी तरीके से ईरान सप्रेस कर। ईरान की सरकार अपने आप को जस्टिफाई कर रही है। ईरान की सरकार बोल रही है कि ये जो एजिटेशन करने वाले लोग हैं ये तो आतंकवादी हैं, टेररिस्ट हैं, हमें बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पे फायर आर्म्स मिले हैं सिस्तीन बलूचिस्तान प्रोविंस में। लेकिन अब आप समझो, ये जो प्रोटेस्ट हो रहा है ईरान में, इनका ऑब्जेक्टिव ही अलग है। अगर आप देखो तो 2009 में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन से मैनिपुलेशन में चलते ईरान में प्रोटेस्ट हुए थे। 2017-18 में इकोनॉमिक सिचुएशन के चलते 50,000 लोग सड़कों पर उतर आए थे। 2019 में 2 लाख से ज्यादा लोग सड़कों पर उतर आए थे। इस बार लोग भले ही वुमेन राइट्स के लिए सड़कों पर उतरे हैं, बट कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर एक इकोनॉमिक प्रॉब्लम भी। Death to Khamenei, Ayatollah Ali Khamenei supreme leader है ईरान का, इसके अगेंस्ट यहाँ पे प्रोटेस्ट हो रही है। 36% लोग ईरान के अंदर 2019 में एब्सोल्यूट पॉवर्टी में रह रहे थे। 2016 में ईरान की जो इकोनॉमी की ग्रोथ रेट थी वो थी 12.5%, आज की डेट में केवल 2% है, क्योंकि इकोनॉमिक सैंक्शंस लगे हुए हैं। ईरान के पास बड़ी क्वांटिटी में तेल है, लेकिन वो तेल वो बेच नहीं पाते हैं। तो 2021-22 में पेट्रोलियम सेक्टर ईरान की केवल 8% इकोनॉमी को कंट्रीब्यूट कर रहा था। इन्फ्लेशन, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत बुरी तरीके से बढ़ा हुआ है, तो इस बात को लेके लोग परेशान हैं। उसके ऊपर से मोरालिटी पुलिस अलग बवाल मचाती रहती है। तो इतने जो स्ट्रिक्ट मॉरल लॉज हैं आपके ईरान के, इसके अगेंस्ट लोग खड़े हो गए। ईरान के अंदर लोग नहीं चाहते हैं कि वो इतने स्ट्रिक्ट इस्लामिक कोड के अंदर रहें। दिसंबर 4 को थोड़ा प्रेशर में आके ईरान के जो चीफ प्रोसिक्यूटर ने अनाउंस किया कि मोरालिटी पुलिस को अबॉलिश कर रहे हैं, लेकिन ये ऑफिशियल अनाउंसमेंट सरकार की तरफ से नहीं आया, क्योंकि सरकार के अंदर कुछ हार्डलाइन एलिमेंट्स हैं जो कि अपने आप को कमजोर नहीं दिखाना चाहते। वो थोड़ा बहुत रिफॉर्मिस्ट से कह रहे हैं कि हाँ भाई लोगों को थोड़ा शांत करा दो, लेकिन रिफॉर्मिस्ट भी इस्लामिक कोड नहीं हटा रहे हैं, थोड़े बहुत एग्जेम्पशन दे दे रहे हैं वुमेन को। लेकिन यहाँ पे जो लोग बवाल कर रहे हैं वो ये चाहते हैं कि जो स्ट्रिक्ट इस्लामिक कोड के हिसाब से रूल हो रहा है इसको यहाँ पे हटाना चाहिए, वेस्टर्नाइजेशन आना चाहिए। ईरान की आबादी को थोड़े और लिबरल तरीके से ट्रीट करने की जरूरत है। और यूएस इसको एक अपॉर्चुनिटी की तरह देख रहा है। यूएस के अंदर बैठे बहुत सारे राइटर्स हैं और एक्सपर्ट्स हैं, जैसे कि करीम सज्जापुर, अली अंसारी, ये बोल रहे हैं कि ये जो लोग एजिटेशन कर रहे हैं ईरान के अंदर, इससे फाइनली ईरान को उनके इस्लामिक कोड से राहत मिलेगी, ईरान एक डेमोक्रेसी में कन्वर्ट होगा, उनकी जो थियोक्रेसी है वो खत्म हो जाएगी। बट एक्चुअली में ऐसा होने वाला नहीं है।
ईरान के अंदर लोग इसराइल यूएस से बहुत नाराज़ हैं। बहुत हद तक उनकी इस इकोनॉमिक हालत के लिए इसराइल और यूएस रिस्पॉन्सिबल है, ऐसा ईरान के लोग मानते हैं। तो नो डाउट भले ही ईरान के लोग अपनी सरकार के अगेंस्ट, अपने ऑटोक्रेटिक रूल के अगेंस्ट एजिटेशन कर रहे हैं, but at the same point of time उनका गुस्सा यूएस और इसराइल जैसी कंट्रीज पे कम नहीं हुआ है। तो ऐसे केसेस में यूएस और इसराइल का ये मान लेना कि ईरान की थियोक्रेसी खत्म हो जाएगी, उनका मोनार्कियल रूल खत्म हो जाएगा, ये सोचना गलत होगा। बेटर ये रहेगा कि ईरान की लोगों की परेशानियों को समझा जाए, उनको ओवरऑल एक लीवे दिया जाए, कुछ लिबरल डेमोक्रेसी दी जाए, बट चांसेस इस बात के थोड़े कम ही लग रहे हैं। अब कर्नाटका के अंदर 2023 में असेंबली पोल्स होने वाले हैं, वहां पे एक इलेक्टोरल वोटर डाटा थेफ्ट का स्कैंडल निकल के आ रहा है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कुछ चेंजेस ऑर्डर किए हैं तीन असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी के इलेक्टोरल रोल्स में। हुआ यहाँ पे क्या है कि कर्नाटका की सरकार के बीबीएमपी मतलब बृहत बेंगलुरु महानगर पालिका ने 2017 में एक एनजीओ की सर्विसेज को लिया। एनजीओ का नाम था Chilume educational cultural and rural development trust. इसका काम क्या था? काम था systematic voters educational and electoral participation. जगह जगह पे जाओ और वहां पे लोगों को बोलो कि आप वोट डालिए, वोट डालना बहुत जरूरी है, इससे आप अपने एक्सरसाइज को, अपने राइट्स को एक्सरसाइज कर सकते हो वगैरह वगैरह। मतलब इलेक्टोरल पार्टिसिपेशन को बढ़ाने के लिए लोगों को इंस्पायर करना, ये एक नोबल टास्क है। बट एक्चुअली में यहाँ पे ये एनजीओ कुछ और ही कर रहा था। ये एनजीओ यहाँ पे डाटा थेफ्ट कर रहा था। ये एनजीओ यहाँ पे वोटिंग पैटर्न्स को आइडेंटिफाई कर रहा था। यहाँ पे वोटर्स की इंफॉर्मेशन को पेरूज किया गया, ये देखा गया कि ये वोटर किस पॉलिटिकल पार्टी को वोट देंगे, उसके हिसाब से इन वोटर्स के डाटाबेस को इलेक्टोरल रोल से डिलीट किया गया, कुछ नए वोटर्स को यहाँ पे जोड़ दिया गया। इस प्रकार के इल्जाम यहाँ पे कांग्रेस पार्टी जो कि अपोजिशन में है, रूलिंग पार्टी बीजेपी के ऊपर लगा रही है। अब जब ये इल्जाम बाहर निकल के आए तो ऑब्वियस सी बात है तगड़ा बवाल लगना था। इलेक्टोरल वोटर डाटा थेफ्ट अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। पुलिस के पास केस पहुंचा, पुलिस को पता चला कि 500 कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज को इस चिलुम एजुकेशनल ट्रस्ट ने हायर किया था। और ये जो 500 कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज थे ना, इनको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के ऑफिशियल्स का आईडी कार्ड दिया गया। मतलब ये जब ग्राउंड लेवल पे जाके इंफॉर्मेशन इकट्ठी कर रहे थे ना, तो as election commission of India के ऑफिशियल्स ये पोस्ट कर रहे थे वहां पे। तो अपने आप में इलेक्टोरल रोल्स को अगर मॉडिफाई करने की बात हो तो वो काम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कर सकता है, वो काम एक प्राइवेट एनजीओ कभी कर ही नहीं सकती। लेकिन चिलोमी एजुकेशनल ट्रस्ट ने गलत तरीके से यहां पे ऑफिशियल्स को पोर्ट्रे किया और इस चीज की अथॉरिटी रेवेन्यू ऑफिसर्स ने दी थी। कई सीनियर आईएएस ऑफिसर्स को यहाँ पे सस्पेंड कर दिया गया है और जब सीनियर आईएएस सस्पेंड होने लगे तो वो पॉलिटिकल मास्टर्स के ऊपर इल्जाम लगाने लगे कि भाई हमें क्यों बलि का बकरा बना रहे हो, हम तो वही कर रहे थे जो ऊपर के पॉलिटिकल बॉसेस बोल रहे थे। तो प्रॉपर आप कह लो केओस हो गया यहाँ पे। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने दो आईएएस ऑफिसर्स को यहाँ पे सस्पेंड किया। अब कांग्रेस डिमांड कर रहा है कि चीफ मिनिस्टर बसवराज बोम्मई जी यहाँ पे रिजाइन करें। बसवराज बोम्मई जी बोल रहे हैं कि जो एस वी ई पी एक्टिविटीज को कैरी ऑन करने के लिए जो ट्रस्ट का अपॉइंटमेंट था चिलोम का, ये तो कांग्रेस सरकार के समय पे हुआ था, तो मैं तो उसकी इंक्वायरी करवाऊंगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बोल दिया कि इस प्रकार के फ्रॉड में इंक्वायरी करने की ताकत केवल इलेक्शन कमीशन के पास है, कोई और नहीं कर सकता। ऐसा बोला मनोज कुमार मीना जो कि चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर हैं कर्नाटका के। अगर आप देखो तो एक अक्टूबर से एक जनवरी से 30 अक्टूबर 2022 के बीच में 6.84 लाख एंट्रीज जोड़ी गई इलेक्टोरल रोल्स में, सॉरी डिलीट की गई और 3.07 लाख एंट्रीज जोड़ी गई। मतलब ये छह लाख चौरासी हजार वोटर्स का डाटाबेस से नाम हटाया गया और 3.07 लाख का जोड़ा गया। तो ये किस बेसिस पे जोड़ा हटाया गया है? इस पूरे के पूरे प्रोसेस को नलीफाई कर दिया गया है और जो भी करेक्शंस हैं वो यहाँ पे ग्राउंड लेवल पे कराए जा रहे हैं। क्योंकि वोटर वोटिंग होने वाली है 2023 के अंदर, तो तब तक जो भी गलतियां हुई हैं उनको ग्राउंड लेवल पे रिजॉल्व करो। तो अपने आप में एक बड़ा क्वेश्चन है। प्लस ये भी क्वेश्चन किया जा रहा है कि केवल 3 असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में ही करप्शन क्यों नहीं किए जा रहे हैं यहाँ पे, बाकी जगहों पे तो हो सकता है गलती हुई हो। फिर ओवरऑल ये जो चिलुम ट्रस्ट डाटा इकट्ठा कर रही थी, ये डाटा फीड किया जा रहा था एक प्राइवेट ऐप डिजिटल समीक्षा में। इस प्राइवेट ऐप के डाटा को भी अभी के लिए पुलिस ऑफिसर्स पे यूज कर रहे हैं। साइबर क्राइम में इसको रजिस्टर कर लिया गया है। बहुत सारे रेवेन्यू ऑफिसर्स के ऊपर गाज गिर चुकी है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की उनको सस्पेंड किया जा चुका है। पॉलिटिकल मार्केट्स मास्टर्स का कितना रोल है इसको भी यहाँ पे क्वेश्चन किया जाएगा। तो ये सारी की सारी चीजें यहाँ पे निकल के आ रही हैं। फिर ओवरऑल बिल्किस बानो वाले केस में आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट ने मई 2022 के ऑर्डर में बोला था कि गुजरात सरकार is the appropriate government to decide कि बिल्किस बानो के गैंग रेप केस में जो कन्विक्टेड 11 लोग हैं उनको छोड़ना चाहिए या नहीं छोड़ना चाहिए, और ये करना है गुजरात को अपनी उन्नीस सौ बानवे की पॉलिसी के तहत। अब ये करके सुप्रीम कोर्ट ने वायलेट किया है section 432 clause 7 of the code of criminal procedure, ऐसा यहाँ पे ऑथर बोल रहा है। Section 432 clause 7 of the code of criminal procedure ये बोलता है कि भाई अप्रोप्रिएट सरकार रिव्यू करने के लिए एक सेंटेंस को वो होगी जहां पे सेंटेंस दिया गया है। और ये जो ट्रायल हुआ था ये मुंबई में हुआ था, इसकी जो अपीलेट आप कह लो ट्रायल हुआ था वो भी मुंबई में हुआ था। तो फाइनल यहां पे रिलीज करने की अथॉरिटी गुजरात की सरकार को कैसे दे दी गई, ये करके सुप्रीम कोर्ट ने कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर को वायलेट किया, ठीक है ना। क्योंकि 1992 की गुजरात सरकार की रिमिशन पॉलिसी उस समय पे एक्टिव थी, तो इस पॉलिसी के अंदर यहाँ पे कन्विक्ट्स को छोड़ने की बात की, जबकि पूरा का पूरा केस ट्रायल हुआ था मुंबई में, बॉम्बे हाई कोर्ट में। तो ओवरऑल इसका डिसीजन महाराष्ट्र बॉम्बे में होना चाहिए था, बट ओवरऑल गुजरात में करके सुप्रीम कोर्ट ने 437 कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर को वायलेट किया। हालांकि ओवरऑल सुप्रीम कोर्ट में एक और पिटीशन पेंडिंग है कि इन 11 कन्विक्ट्स को छोड़ना नहीं चाहिए। लेट्स सी उस पिटीशन पे क्या होता है, कुछ इस प्रकार की बातें यहाँ पे कही गई। फिर भाई जीएसटी काउंसिल मेंबर्स ने यहाँ पे कुछ डिसीजन लिए हैं। अब वैसे तो जीएसटी काउंसिल में क्या चेंजेस हुए हैं रिसेंटली ये मैं आपको कल बता चुका हूं, मैं वही चीजें यहाँ पे रिपीट नहीं करूंगा। एक जो सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये थी कि 17 दिसंबर जीएसटी काउंसिल की मीट होगी, ये बहुत पहले ही नोटिफाई कर दिया गया था। उसके बावजूद बहुत सारे स्टेट्स ऐसे थे जो कि अपनी डोमेस्टिक बजट प्रिपरेशन में लगे हुए हैं, वो यहाँ पे जीएसटी काउंसिल की मीट को अटेंड नहीं कर पाए। ऐसा क्यों है? ये राज्य की सरकारें जीएसटी काउंसिल मीट को इंपॉर्टेंट वे में क्यों नहीं ले रही हैं, जबकि तीन बड़े इंपॉर्टेंट मुद्दे यहाँ पे पेंडिंग थे। एक तो जीएसटी अपीलेट ट्राइब्यूनल का बनना मुद्दा यहाँ पे पेंडिंग था, फिर ऑनलाइन गेमिंग कसिनोज पे क्या टैक्स वगैरह लगेगा ये यहाँ पे मुद्दा पेंडिंग था। तो जब इतने इंपॉर्टेंट मुद्दे पेंडिंग थे तब भी कुछ राज्यों के पास इतना टाइम तक नहीं है कि वो अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को प्रॉपर तरीके से जीएसटी काउंसिल मीटिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए भेज दें। नो डाउट यहाँ पे कुछ चेंजेस किए गए हैं, हस्क ऑफ पल्सेस के ऊपर पाँच परसेंट जीएसटी हटाया गया है, फ्राइम्स और स्पोर्ट यूटिलिटी व्हीकल्स के ऊपर कितना जीएसटी लगेगा इसको यहाँ पे क्लैरिफाई किया गया है, बट और भी बहुत कुछ हो सकता था, लेकिन स्टेट्स की कैजुअल अप्रोच के चलते यहाँ पे नहीं हो रहा है। तो जीएसटी गवर्नेंस को इतना लाइटली क्यों ले रही है राज्य की सरकारें, ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा रहा है। So thank you for watching friends. काम भर की चीजें मैंने आपके साथ डिस्कस की हैं डिटेल में। I hope आपको आर्टिकल और लेक्चर समझ में आए हों। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोग साथ लेक्चर को शेयर करें। Have a great day friends, good bye. ध्यान रखिए अपना, पढ़ते लिखते रहिए, गुड बाय।